एक मित्र संदीप लामिछाने जी पूछ रहे हैं कि गुरुजी आपको जब से मैं सुन रहा हूँ तो इससे पहले मैं बहुत लोगों को सुनता था और जो है मेरा प्यास बना ही रहता था, मगर जब आपको सुनने लगे तो मेरे प्यास में तृप्ति का अनुभव हो रहा है और आपके सुनने के बाद और लोगों की बात जो है वो फीकी फीकी सतही सतही सी मालूम पड़ती है। तो मित्र, इसके लिए मैं बहुत धन्यवाद और आभार प्रकट करता हूँ और मैं खुश हूँ क्योंकि मेरी बातों से अगर किसी को तृप्ति हुई, थोड़ा गहरा जाना हुआ तो ये मेरी सफलता है। तो आपको विशेष धन्यवाद देना चाहता हूँ। और जो है ऐसा होगा ये, क्योंकि मुझे भी पहले जब ओशो पढ़ने से पहले मैं बहुत सारी फिलोसॉफी की बातें और अध्यात्म की बातें पढ़ता था इधर उधर की। तब फिर जब ओशो पढ़ने लगा तो और सतही हो गया और किताब पढ़ने का फिर कोई मन ही नहीं, क्योंकि इतनी गहरी बात ओशो बता देते और हम उसमें डूबते, और जो और लोग बताते थे ऊपरी ऊपरी बात है ना। ये तो ऐसी बात हो जैसे किसी ने बहुत अच्छे शराब का नशा पी लिया हो और उसके पास वो हो और वो सस्ती शराबों को क्यों पिएगा, है ना। सस्ती शराब पीने का कोई अब अर्थ होता नहीं है। और जो है जो भी बातें गहरी होती हैं वो क्या होती है कि अनुभव से आती है, है ना। जो भी गहरी बात होती है वो अनुभव से आती है। जो सतही बात होती है वो दिमाग से आती है, <clears throat> मस्तिष्क से आती है। तो इसलिए आप जिन जिन लोगों से सुनते होंगे वो लोग केवल बौद्धिकता से ही बोलते होंगे, अपने दिमाग के झाल से वहीं से वो देखते होंगे और बोलते होंगे, और तर्क अच्छा होगा बहुत, मगर गहराई जो है उसमें नहीं होगी। और जो लोग अपना अनुभव से बोलते हैं उन, उन खुद देख के बोलते हैं ना, इसलिए उनकी बात जो है गहरी होती है, है ना। जो बौद्धिक रूप से बोलते हैं और इधर उधर की बात सुन ली और जो है दिमाग में बैठ गई और तार्किक दृष्टि से वो ठीक लगा और वो बोलते हैं, तो उनके शब्द में भी कोई जादू नहीं होगा, कोई गहराई नहीं होगी, वो ऐसी शराब होगी जिसमें नशा नहीं होगा, है ना। आ, मगर जो अनुभव से बोलते हैं वो उनके शब्द ही नहीं है, उनके शब्द तो एक माध्यम है, उनके शब्द के पीछे जो है उनका नशा भी आता है।
है ना। शब्द के पीछे वो निशब्द भी आता है उसमें। आप जब ओशो सुनते हैं तो उनके शब्द में भी आप वो अनुभव कर पाते हैं, शब्द सुनने से भी हो जाता है, है ना। तो ये होता है। और जो है हमने भी जो जहाँ ओशो जिस चीज़ का अनुभव किए और कृष्णमूर्ति जिस चीज़ का अनुभव किए तो उसी जगह का हमने भी अनुभव किया। तो इसलिए बातें जो है केवल बौद्धिक ही नहीं होती, अनुभव में वो उतर के तब वो बात आती है तो वो गहराई में आपको ले जाती है। तो मित्रों, एक मित्र ने पूछा है रिश्ते और संबंध के बारे में कुछ बताइए, तो उस पर भी चर्चा जोड़ लेता हूँ इसी में। ये सम्बन्ध क्या है? रिश्ता हम जिसको बोलते हैं कि माँ बोल दिया, किसी को बाप बोल दिया, बेटा बोल दिया, बेटी बोल दिया, मित्र बोल दिया, और बहुत सारे संबंध है। वो क्या है इसको जानना चाहिए, क्योंकि ये सब मान्यताओं से बना हुआ होता है, रियलिटी इसमें नहीं होता है ना। ये मान्यता है एक कि वो मेरा बाप है, वो मेरा बेटा है, वो मेरी बेटी है, वो मेरा मित्र है। वो रियलिटी नहीं है, लिखा नहीं है कहीं कि आपकी वो बेटी बेटी है, है ना, कहीं लिखा उसके सर पे कोई साइन नहीं है आपका उसमें। तो आपने ये मानी हुई बात है। हाँ, हम ऐसे भी समझे इसको, जैसे सबसे आ, गहरा जो रिश्ता होता है वो आ, पति और पत्नी के बीच में होता है, क्योंकि उसी रिश्ते से और रिश्ते रिश्ते बनते। मूल रिश्ता तो पति पत्नी का ही होता ना, तो उसी रिश्ते से फिर बेटा बेटी का रिश्ता होता और उसी रिश्ते से जो है माँ बाप भी बनते। जब आपने किसी से शादी कर ली तो पहला रिश्ता आपकी पत्नी हो गई, तो उस पत्नी से बेटे बेटियाँ निकलेगी तो दूसरा रास्ता आएगा बेटा और बेटी, और बेटा और बेटी आपको बुलाएंगे माँ और बाप, तो फिर आप बाप भी हो गए, आप सभी कुछ हो गए, फिर समधी हो गए, समधिनी हो गए, चाची हो गए, सब हो गए हैं। मूल रिश्ता जो है इसमें क्या है, पति और पत्नी का रिश्ता है। और ये रिश्ता क्या है इसको समझें, ये एक मान्यता है, क्योंकि शादी से पहले आप दोनों को नहीं जानते हैं, आप दोनों जानते नहीं थे, आपको पता नहीं था कि आपका पति और पत्नी कहीं है भी, ये भी पता नहीं था। और किसी समय चिन्ह हो गई और रिश्ता बन गया और शादी कर ली, तो उस दिन के बाद आप क्या हो गए, पति और पत्नी हो गए।
तो ये मान्यता तो मान्यता ही हुई क्योंकि आपने माना कि तू मेरी पत्नी है और उसने माना तू मेरा पति है। उससे पहले तो कोई संबंध था नहीं और जो संबंध पहले नहीं है और बाद में भी नहीं होगा मृत्यु के बाद तो कुछ समय के लिए होता है, वो माना हुआ संबंध होता है है ना? तो इसीलिए हमारे समाज में ये मान्यता को मजबूत करने के लिए जो है शादी का उपाय है। शादी करते हैं ना, जहाँ पर सात फेरे लेते हैं और बहुत अनुष्ठान करते हैं हैं? तो तू मेरी पत्नी है, मैं तेरा पति हूँ बोलते हैं, माला डालते हैं। तो ये संबंध को मजबूत बनाने का एक तरीका है है ना? क्योंकि संबंध जो है झूठ पर आधारित है है ना? मान्यता पर आधारित है, ऐसे ही तो ये नहीं बनेगा। इसलिए समाज ने उस संबंध को विश्वास में बनाए नहीं रहने के लिए, है, लोगों का विश्वास तो उठ जाता, क्योंकि झूठ है ये, पता चल जाएगा ना પછી बाद में, ये तो मानी हुई बात है, मेरा पति है, पति है, पत्नी है, पहले तो कुछ था नहीं संबंध ऐसा। तो लोगों को विश्वास उठ जाएगा और जो है परिवार खत्म बिगड़ जाएगा। तो इसीलिए समाज ने व्यवस्था की, शादी करने का व्यवस्था किया। तो शादी में ये भी बोलते सात जन्म सब तक साथ रहते हैं, तो ये विश्वास बना दिया। तो और जो पति और पत्नी है वो मानने लगे, हाँ ये होता है, हमारा संबंध है, ये सात दिन जन्म का जो रिश्ता है और इसको निभाना है, जो वादा किया तो निभाना पड़ेगा, है। तो इस तरफ से ये जो है संबंध मान लेते हैं हम, रियल होता नहीं है और मान लेते हैं। ये ऐसी बात है जैसे नाटक होता है, है ना? तो नाटक दिखाते वक्त जैसे रामायण का नाटक दिखा लिया तो उसमें जो कैरेक्टर आएंगे राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान, तो उसका कैरेक्टर हम निभाते थे, है ना? आदमी को बना देते हैं, उसके वेशभूषा पहना कर उसको किसी को राम बना देते हैं, किसी को सीता बना देते हैं, किसी को लक्ष्मण बना देते हैं, और ये मंच में जाकर जो है वो एक्टिंग करते हैं। मगर मंच में जब वो एक्टिंग एक्टिंग कर रहे होते हैं तो उस वक्त वो अपने को राम ही मानते हैं, राम बोलते हैं, राम दिखाते हैं, मगर रियलिटी में वो राम नहीं है, वो सीता भी नहीं है और वो दो का संबंध भी नहीं है। मगर नाटक में जो है कहानी बनाने के लिए, कहानी को आगे बढ़ाने के लिए राम और सीता जो पति पत्नी है वो दिखाते हैं उधर वेशभूषा पहनकर, मगर वो दो लोगों को पता है अंदर अंदर कि ये नाटक है, रियलिटी में मैं राम भी नहीं हूँ, ये सीता भी नहीं है। मगर वो उसका अभिनय करते ताकि लोगों को वो सच मालूम पड़े, है ना। तो हमारा संबंध ऐसा ही है, अंदर अंदर हम सबको पता है, ना कोई पति होता, ना पत्नी होती, ना बाप होता, ना बेटा होता। अब मैंने बता दिया था कि मूल जो संबंध है पति पत्नी से ही बना हुआ है सभी कुछ, है ना। उसी से माँ बाप भी आ गए, बेटा बेटी और सभी आ गए। तो मूल जो संबंध है, और माँ और बेटा का संबंध तो असली लगता क्योंकि उसी के पेट से वो निकलता बाप बेटा, तो पति पत्नी का संबंध तो ऐसा होता नहीं है। आप 25-30 साल से कहाँ से कहाँ थे वो उसको पता नहीं है, और 25-30 साल में आपको मिल गए और आपको जो है संबंध बन गया। <laughs> तो ये भी एक ऐसी मानी हुई बात होती, अंदर हमको पता है कि न पति होता है न पत्नी होती है, कहीं लिखा भी नहीं होता है, किसी जोड़ भी अदृश्य तरीके से कोई धागा भी नहीं होता है बंधा हुआ, तो एक मान्यता होती है, है ना। ये इसको समझना है कि ये एक मान्यता है, <coughs> रियल ये है नहीं। अब इसमें दूसरी बात, अगर ये झूठ है तो क्या इसको तोड़ना चाहिए? मैंने ये नहीं बोला, है ना। ये परिवार को चलाने के लिए, समाज को जो है चलाने के लिए ये संबंध आवश्यक होगा, है ना। क्योंकि लड़का लड़की जब बैंस में आ जाएंगे, उम्र हो जाएंगे तो शादी करना पड़ेगा, इस सेक्स की आवश्यकता होगी। ये सभी संबंध सेक्स के ही संबंध है। अगर सेक्स नहीं होता आदमी के लिए पास, सेक्स की इच्छा पैदा नहीं होती तो कोई भी रिलेशन नहीं बनता। जैसे जानवर होते हैं, जानवरों में भी जब सेक्स होता है तभी रिलेशन होता है, तो उसके आगे पीछे कोई संबंध नहीं होता। जब बच्चा पैदा होता है तो बड़ा हो जाता है तो कुछ समय के लिए वो संबंध बनता है। बाद में जो जानवर का बच्चे बड़ा हो जाता है तो फिर वो संबंध नहीं बनता, अलग-अलग हो जाते हैं, क्योंकि उधर मान्यता ही नहीं ना। उधर ये मान्यता नहीं कि ये मैंने शादी की थी और ये मेरा बेटा है और ये बेटी है और इसका, इसको मैंने गाइडेड करना है, ये मेरा कर्तव्य है। और ये बेटा बेटी जो है उनने भी ये मान्यता नहीं कि मेरे बाप है माम है, इनको मैंने संभालना है, तो ये भी मान्यता नहीं होती। तो प्राकृतिक रूप से वो बच्चे को बचाने के लिए जितने दिन तक, जितने महीने तक उसको सुरक्षा का आवश्यकता पड़ती, तब तक जानवर उसको साथ में लेते। जब तक दूध चुसाना हो वा उनको खाना पिलाना हो तब तक वो साथ में रखते, फिर बाद में अलग-अलग हो जाते और कोई पता नहीं चलता कि ये मेरा बेटा है, मेरी माँ है। तो जानवर में ऐसा है, क्योंकि जानवर के पास जो है लैंग्वेज नहीं है, और लैंग्वेज नहीं है तो मान्यता नहीं बनती, और मान्यता नहीं बनती तो रियलिटी भी नहीं बनता। ये सब जो रियलिटी लगता है ये मान्यता से बना हुआ है।
तो हमारे जो मान्यता का संबंध है उसमें क्या है कि एक मानी हुई बात है, हम मान लेते हैं दिमाग में कि ये मेरी पत्नी है, है ना, एक छवि बना लेते हैं अपने दिमाग में उसके बारे में। और वो पत्नी जो है वो भी अपने दिमाग में एक छवि बना लेती कि ये मेरा पति है। और वो छवि या जो मान्यता है वो कैसे बनती है, वो हमारे समाज संस्कार और हमारे शास्त्र में जो लिखा होता है उसके हिसाब से बनता। जैसे पत्नी के बारे में आपके दिमाग में क्या छवियाँ बनता कि मेरी पत्नी है, इसको भोगना है, है ना, और जो है परिवार को आगे बढ़ाना है इसके माध्यम से, और इसको प्रेम करना है, इसको धोखा नहीं देना है, और ये बातें दिमाग में आएगी। और मेरी पत्नी जो है वो दूसरे से बोलना नहीं चाहिए उसको, दूसरे दूसरे से उसने सेक्स का संबंध और प्रेम का संबंध नहीं बनाना चाहिए, वो मेरी ही है, ये छवियां आप बनाते। और पत्नी जो है वो भी आपके बारे में ऐसे ही छवियां बनाती है, वो भी ये मानती कि ये मेरा लोगने है, इसका दायित्व तो है मेरा संरक्षण करना, परिवार का सहारा देना, और जो है इसने दूसरे दूसरे का ये लोग ने है नहीं, मेरा ही है, और दूसरे आदमी औरत से सेक्स नहीं करना है, इसने प्रेम भी नहीं करना है। तो ये इसी तरीके से वो भी आपके बारे में छवियाँ बनाती। और जो है जो संबंध हमारा है फिर वो छवियों के बीच का संबंध है। जैसे कृष्णमूर्ति बोलते हैं ना, ये सम्बन्ध क्या है, दो छवियों के बीच का संबंध है, दो व्यक्तियों के बीच का संबंध नहीं है। आपने कुछ बात उसके बारे में मान ली और आपने उसके बारे में दिमाग में एक खड़ा कर लिया कि उसके बारे में वो क्या है, और उसने भी आपके बारे में दिमाग में कुछ छवियां बना ली और उसने भी मान लिया कि आप क्या है। और जो संबंध बनेगा आप दोनों का वो क्या होगा, आपने उस पर जो छवि बनाई वो, और उसने आप पर जो छवि बनाई वो, वो दोनों के बीच में संबंध है वास्तव में। अर्थात जो छवियों के बीच के संबंध है, अर्थात दो मान्यताओं के बीच का वो संबंध है। इसलिए वो संबंध टिकता नहीं है, क्योंकि झूठ पर आधारित है ना। इसीलिए पति पत्नी के बीच में बहुत झगड़ा होते हैं, डिवोर्स होता। अगर सच में ही संबंध होता तो डिवोर्स क्यों होता भाई फिर, है ना। डिवोर्स होने का कोई और सच में ही वो उसको प्रेम करता, धोखा क्यों देता, है ना। वो मानी हुई बात है भाई, मानी हुई बात रियलिटी नहीं होती, तो इसीलिए वो झूठ है। तो इसीलिए वो क्या हो जाता कि संबंध डिवोर्स हो जाता, है ना, धोखा दे जाते, ये सभी कुछ इसमें चलता। पश्चिम में तो बहुत सारे ऐसी चीज़ होती हैं। एक आदमी जो है दिन में तीन चार बार शादी कर लेता है, है ना, तो मगर हमारे जो आ, समाज है उसमें लंबा चलता है, बाद में यहाँ भी उसका प्रभाव पड़ जाएगा, अभी पड़ ही चुका है। और यहाँ भी ऐसे हो हो गया, एक आदमी शादी करता फिर उसको धोखा देता, फिर दूसरी शादी करता, ये इधर भी शुरू हो गया। मगर पहले जो है हमारे समाज में ये टिकता था शादी, क्योंकि हमारा जो शादी का जो अनुष्ठान है, है ना, सात फेरे लेने वाला और ये जो अनुष्ठान करते हैं वो हमको इल्यूजन में बना ही रहता था, है ना, वो एक गहरे विश्वास देता रहता था, तो इसीलिए जो है टिकता था। मगर अभी अनुष्ठान का मतलब गया, इसलिए अनुष्ठान जो है एक वैज्ञानिक व्यवस्था थी, हमको विश्वास बना ही रखता था। मगर अब जो है ये विश्वास उड़ गया और जो है पति पत्नी का बीच में ये सब चलता रहता। और मैंने बताया मूल जो संबंध है वो वहीं से शुरू हुआ, पति पत्नी से ही शुरू हो गया। आपके जो माँ और बाप है वो दोनों के बीच में वही पति पत्नी का ही संबंध है। वो दोनों मानते हैं कि हम पति पत्नी है तो साथ रहते और हम भी उनको माँ बाप बोलते रहे, तो ऐसे ही संबंध बन गया। मगर ये झूठ है, रियल में संबंध नहीं होता, किसी से किसी तक किसी को संबंध हो नहीं सकता, मान्यता का संबंध है। क्यों नहीं हो सकता संबंध? क्योंकि हम अलग-अलग नहीं है भाई। संबंध होने के लिए अलग-अलग होना चाहिए ना। बाप और बेटा होने के लिए दो व्यक्ति होना चाहिए, एक बाप होना चाहिए, एक बेटा होना चाहिए। पति और पत्नी होने के लिए दो आदमी होना चाहिए, एक पति का रोल निभाने वाला है, एक पत्नी का, तभी दोनों के बीच में संबंध। मगर दो है ही नहीं, एक ही है, तो संबंध किससे होगा फिर? और जो है हम जो है अलग-अलग है नहीं, ये परमात्मा जिसको बोलते हैं ना, हम सब परमात्मा है। जो माइंड से जब हम पार का अनुभव करेंगे, शून्यता का अनुभव करेंगे, तो क्या होगा कि सभी के भीतर वो शून्यता है और वो शून्यता एक है, दो तो है नहीं। तो इसलिए हम ही सब जो है एक है। तो इसलिए किसी से किसी से कोई भी संबंध नहीं है, एक ही है, है ना, है ही एक, तो कैसे संबंध बनेगा? आपको मैंने एक उदाहरण दिया था पहले किसी एक वीडियो में। आ, ऐसे भी लोग होते हैं जिसके दो सर उगे हुए होते हैं, नीचे एक ही शरीर होता है कमर तक, है ना, एक ही दो ही पैर होते हैं, कमर तक एक ही आदमी होता है, कमर के ऊपर जो है सर दो सर होते हैं। तो ऐसे जानवर भी होते हैं कभी-कभी, है ना, सांप भी होते हैं, तो मछली भी होती है, तो आदमी भी होता है, फल फूल भी देखे होंगे ऐसे, जैसे बनाना होता है केरा, वो उसमें भी दो लगे होते हैं, है ना, मगर जुड़े हुए होते हैं, दिखते हैं दो मगर होते हैं एक।
और जिस आदमी के ऊपर दो सर चढ़ा हुआ है, वो सर पे माइंड मान्यता दो अलग अलग हो जाएगी और जो है एक माइंड जो है, एक सर जो है अपने को अलग मानेगा, दूसरा जो है उसको अलग मानेगा। जब वो अपने को अलग अलग मानेंगे तो बीच के, उनके बीच में संबंध हो जाएगा। और वो संबंध जो भी हो सकता है, भाई भाई बोल सकते हैं, एक दूसरे को भाई बोलेगा और दूसरे को भी भाई बोलेगा और बात करने लगेंगे और दो मानने लगेंगे अपने को। वो बोलेगा मुझे भूख लगी लगी है, वो बोलेगा मुझे भूख नहीं लगी है। तो ऐसा ये जो संबंध है, मान्यता का संबंध है, है नहीं दो उधर मान लिया कि हम दो अलग अलग है। तो हमारा संबंध ऐसा ही है, अहंकार से पैदा हुआ संबंध है। हम सब मानते हैं अपने को अलग अलग, और जब अलग मानेंगे अब दूसरे से भिन्न हो जाएंगे और दूसरे को कुछ ही कुछ ना कुछ उसको बोलना पड़ेगा, या दाई बोलना पड़ेगा, या भाई बोलना पड़ेगा, या काका बोलना पड़ेगा, है ना। तो ऐसे ये संबंध बनता है। असली में संबंध होते नहीं है, मगर संबंध एक नाटक की तरह इसको लेना चाहिए। हमको अंदर हमको पता होना चाहिए कि कोई संबंध नहीं होता। और बाहर जो है सामाजिक व्यवस्था, समाज में तो हम सब रहना पड़ेगा। हम हमने तो जान लिया ये बातें, सभी लोग तो नहीं जानेंगे ना ये बात, है ना। वो तो ये बोलते रहेंगे कि तू मेरा बेटा है इसलिए तू ये कर, तेरा ये कर्तव्य है। वो बाप है तो वो बोलेगा, आपका पति हो तो वो बोलेगा, उसको तो पता नहीं है, संबंध नहीं है, झूठ है, है ना। वो तो बोलेगा तू मेरी पत्नी है इसलिए तू ये ये कर, तो उसको ये बोलेगा। तो ऐसी स्थिति में जानने वाले कैसे रहते हैं समाज में? तो ऐसी स्थिति में समाज में जानने वाले लोग ऐसे रहते हैं कि अभिनय के रूप में लेते हैं उसको, एक नाटक के रूप में लेते हैं। एक जैसे नाटक में राम सीता होते हैं, ऐसे ही वो भी हो जाते हैं, किसी का पत्नी, किसी का बेटा, किसी का कोई, किसी का कोई। बाहर बाहर बांध देते, नाटक कर देते हैं। हाँ हाँ मैं तेरा ही बेटा हूँ, ठीक है, तो जो भी कर सकता हूँ मैं करूँगा, वो कर भी देना है, वो कुछ एक प्रक्रिया पूरा कर देनी है बाहर की। हमको बाहर की बातें दिमाग में आकर वो प्रभावित नहीं करे, इतना काम करना है हमको। बाहर बाहर से हमारा संबंध ऐसा होना चाहिए, उससे लड़ना भी नहीं है, उससे गुलाम भी नहीं होना है। लड़ना भी नहीं है, इसका मतलब आपने जान लिया कोई संबंध नहीं होता तो बाद में आप जाकर नहीं लड़े, लड़ना नहीं है कि मैं तेरा बेटा नहीं हूँ, मैं तेरा बाप नहीं हूँ, मेरा कोई कर्तव्य नहीं है, ये वो, ऐसे लड़ना भी नहीं है। ऐसे लड़ोगे तो परेशानी में पड़ जाओगे, आप तो अकेले ही है उधर, अंधे लोग तो बहुत हैं, है तो लड़ना भी नहीं है और गुलाम भी नहीं होना है। ये भी नहीं मानना है कि हाँ मैं तेरा बेटा हूँ तो तू जो कहेगा मैं वही करूँगा।
तू अगर मुझे जंगल पठाएगा तो मैं जंगल चले जाऊंगा, जैसे राम चला गया था बारह वर्ष वनवास, है ना। तो ऐसे जो दारू पी बोलेगा तब मैं दारू पीऊँगा। तो ऐसे गुलाम भी नहीं होना है। तो हमको अंदर जान लेना है कि कोई मेरा संबंधी नहीं है, और जो है बाहर हाँ हाँ ठीक है मैं तेरा बाप हूँ, मैं तेरा बेटा हूँ, ये उसको बोल देना है। और जो है एक नाटक कर देना है ताकि कोई दिमाग में कोई बाधा नहीं पूछे, हमारे जो साधना है उसमें बाधा नहीं पूछे। तो इसलिए एक नाटक पूरा कर देना है। और संबंध में सबसे अच्छा कौन सा संबंध हो, हो सकता है? तो संबंध में सबसे अच्छा संबंध जो है गुरु का संबंध होता है, क्योंकि गुरु जो है वो मानी हुई बात नहीं है, है ना, वो हार्दिक रूप से जानी हुई बात होती है, है ना। और तो जो है मानी हुई बात होते हैं, मगर जब गुरु के ऊपर आपको प्रेम होगा तो वो क्या होगा कि वो सबसे अच्छा होगा, वो मान्यता से बाहर होगा। पहले आपको ज़बरदस्ती किसी कोई ये इसको गुरु बोलिए नहीं बोलता, जब आपके अंदर भाव आएगा तभी आप गुरु बोलेंगे। और गुरु में जो है वो सेक्स का रिलेशन नहीं होगा। मैंने बताया सभी जो संबंध है उसके बीच में सेक्स का माध्यम है, तो सेक्स ही सभी संबंधों का आधार होता है। मगर गुरु के प्रेम में जब पढ़ते हैं उधर सेक्स आधार नहीं होता है। इसलिए गुरु जो है वो एक शुद्ध संबंध है, और संबंध जो है वो अशुद्ध संबंध है। गुरु जो है वो क्या है, शुद्ध संबंध है। तो गुरु भी बाद में पता चल जाएगा गुरु भी अलग नहीं है, मैं भी अलग नहीं हूँ, तो हम सब एक ही हैं। ये बात जानने से पहले जो है गुरु सबसे अच्छा दोस्त है हमारा। वो हमको बहुत संबंध संबंधी के हिसाब से सबसे बड़ा सहयोग जो कर सकता है वो गुरु सक, कर सकता है, क्योंकि गुरु को आप आपसे न कुछ चाहना पाना पाना है न कुछ चाहना है। और संबंध में तो जो होता है वो स्वार्थ के संबंध होते हैं। अगर बाप आपसे प्रेम करता है तो इसलिए करता है कि जब तो बड़ा होगा तो बाप का सहारा देगा, है ना। आप पत्नी से प्रेम करते हैं तो क्यों करते हैं? क्योंकि वो आपको सेक्स देती है। तो बेटा बाप से प्रेम करता है क्योंकि बाप के ऊपर उसको निर्भर रहना होता है। तो ऐसे स्वार्थ होते हैं उसमें और संबंध में, मगर गुरु के संबंध में कोई स्वार्थ नहीं होता है, है ना। तो इसलिए गुरु अच्छा संबंध है और गुरु ही इसलिए परमात्मा तक ले जाने का मार्ग है।